इन दो पलों ने भारत और इंग्लैंड के बीच हुए दूसरे टेस्ट मैच में लूट ली महफिल, बास का झपट्टा और रॉकेट थ्रो। तो भारत और इंग्लैंड के बीच हुए दूसरे टेस्ट मैच में वैसे तो हमने यशस्वी का कमाल का दोहरा शतक देखा, शुभमन गिल का दिल जीत लेने वाला कमबैक शतक देखा, बूम बूम बुमराह की घातक गेंदबाजी देखी, एक बार फिर से Rohit Sharma की गाली सुनी, लेकिन बाज का झपट्टा और रॉकेट थ्रो ने लूट ली महफिल और जीत लिया सबका दिल। सबसे पहले बात करते हैं बाज के झपट्टे की। तो दरअसल टीम इंडिया के कप्तान Rohit Sharma इंग्लैंड के खिलाफ जारी टेस्ट सीरीज में एक अलग ही अंदाज में देखने को मिले। बल्लेबाजी से वो बेशक कोई बड़ी पारी नहीं खेल पाए हों, लेकिन कप्तानी और फील्डिंग में उन्होंने कमाल कर दिया। दूसरे टेस्ट मैच के चौथे दिन Rohit Sharma ने रविचंद्रन अश्विन की गेंद पर स्लिप में ओली पोप का एक बेहतरीन कैच लपका। Rohit Sharma का यह कैच इतना शानदार था कि खुद ओली पोप को भी यकीन नहीं हो रहा था। दरअसल 29वें ओवर की तीसरी गेंद पर अश्विन की ऑफ स्टंप पर जाती हुई गेंद पर ओली पोप ने तेजी से बल्ला घुमाया। गेंद में काफी गति थी, ऐसे में गेंद बैट का मोटा किनारा लेते हुए विकेट के पीछे तेजी से निकली, लेकिन Rohit Sharma पूरी तरीके से चौकन्ने थे। जैसे ही गेंद और बैट का संपर्क हुआ, रोहित ने स्लिप में बाज की तरह झपट्टा मारकर एक हाथ से कैच को अपने पंजे में जकड़ लिया। इस तरह खेल के चौथे दिन इंग्लैंड का चौथा विकेट गिरा। ये वही ओली पोप हैं जिन्होंने पहले टेस्ट में अकेले दम पर शतक लगाकर टीम इंडिया से मैच छीन लिया था, लेकिन दूसरे टेस्ट मैच की दोनों ही पारियों में पोप बुरी तरीके से फ्लॉप हुए। फिर इसके बाद हमें देखने को मिला रॉकेट थ्रो। दरअसल बैज़बॉल का तोड़ निकालने के लिए बार-बार फील्ड सेटिंग में बदलाव किए जा रहे थे। बावजूद इसके पिछले 10 ओवर में कोई विकेट नहीं आया था। जीत का अंतर घटकर एक सौ उन्यासी रन रह गया था। स्टोक्स और बेन फोक्स के बीच साझेदारी भी पनपने लग गई थी। तभी Shreyas Iyer ने एक जादुई डायरेक्ट थ्रो या यूं कहें रॉकेट थ्रो से बेन स्टोक्स को रन आउट कर दिया। पारी के तिरपनवें ओवर में और लंच के बाद दसवें ओवर में रविचंद्रन अश्विन की बॉल पर बेन फोक्स के बल्ले का अंदरूनी किनारा लगा और गेंद स्क्वायर की ओर लुढ़क गई। फोक्स और स्टोक्स रन चुराना चाहते थे, लेकिन वो ये भूल गए थे कि Shreyas Iyer मुस्तैद हैं। वो मिड विकेट से दौड़ते हुए आए और एक शानदार पिकअप करते हुए अचूक थ्रो मारा। डायरेक्ट हिट लगते ही भारतीय खेमे में जोश भर गया। थर्ड अंपायर से पूछा गया, टीवी रिप्ले में साफ नजर आया कि स्टोक्स कुछ इंच दूर रह गए और इस तरीके से स्टोक्स ने अपना विकेट गंवा दिया और Shreyas Iyer ने एक रॉकेट थ्रो मारा। आपके हिसाब से किस पल ने लूटी महफिल और जीता आपका दिल? आपकी जो भी राय है आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। फिलहाल हमारी इस रिपोर्ट में अभी के लिए बस इतना ही। cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए देखते रहें CRIC Informer.
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।